इसके प्रती इसको लागू करने के प्रती हमारी प्रजबधता थी है इस काम को करें नमस्कार धर्मग्यान में आप सभी का स्वागत है मैं कवितराना कैची धाम की इन खुबसूरत वादियों में हूँ और मेरे साथ मौजूद है विश्व विख्यात सुधर्शिय चक्र जोतिश चारी श्री सन बेतरा शोकाची सर एक बार फिर आपका स्वागत है एक ऐसा कानून जिसका किसी भी धर्म से कोई तालूग नहीं है जिसमें आपके जितने भी सिविल मामले होते हैं चाहे वो तालाग से जुड़ा हो शादी से जुड़ा हो बच्चों के अडॉप्शन से लेके जुड़ा हो या जमीन जायदा से निपटने वाले जितने भी क लागू नहीं है मुस्लिम पर्सनल लोग अलग चलाता है और दूसरी तरफ हिंदू का अपना पर्सनल लोग है तो सर आप मैं आपसे जाना चाहती हूं सरकारे आई और जाती है लेकिन जो सबसे बड़ी बात है यूनिफर्म सेविल कोड आखिरकार अब तक हमारे देश में क्यों नहीं हुआ जबकि हमारे पड़ोसे मुलकों में सुदान से लेके पाकिस्टान से लेके बांगलादेश यह से देशों में जब उबड़े कोई उसमें कमी निकालेंगे जिस तरीके से चिपल तर्लाक में हुआ है इसी तरीके से युनिफॉर्म सिविल कोड़ है अब नहीं तो कभी नहीं है भारी बहुंत है आपका लोकसभा में भी बहुत बहुंत है ना भूतों नो भविश्यती बीजेपी ने कभी ऐसा सोचा भी नहीं था कि वीजेपी 303 लेके आएगी वह भी संसद में लोकसभा में तो अभी जो पोजिशन है बाकी जो है आपका अपोजिशन में कोई भी पर्टी ऐसी नहीं है कि वह उपोजिशन नेता को अपोजिशन स्ट्रॉंग ओपोजिशन अपने आपको साबित कर सके क्योंकि वह उन्होंने स्ट्रॉंग ओपोजिशन होने का भी वह क्राइटेरिया कवर नहीं करते 10 पर सेंट पर कोई भी नहीं है कॉंग्रेस भी आपकी 52 52 सीटे लिए बाकी जो चेत्रियें दलान चोटे-चोटे हैं कोई 20-22 आटारा मैक्सिमम में है तो आई-पी-सी की धारा ये च 44 जो है जिसमें आपका यूनिफॉर्म सिविल कोड है ये अब नहीं हुआ देखिए देश अब बदलाव पर है जो 2019 में हुआ है वो तेश की राजनीते में वैसा कभी नहीं हुआ जिस तरीके से 47 के बाद से कॉंग्रेस की सरकार बनी रही लेकिन कहीं ना कहीं तुष्टी करन की रीती के दहत या आपका उसा क्या बोलते हैं सेकलॉरिजम का कहनी बनाके उन्होंने मुखे जो ये थे उसको जो है दरकिनार करके वो उसको एक मुद्धा बनाके वो आगे चलते रहें लेकिन अब हम उमीद करते हैं मोदी जी से कि ये जो आपका यूनिफॉर्म कोड है इतने भारी बहुमत के बाद मई जून में इनको आपका राजे सबा में पून बहुमत पराप्त हो जाएगा मतलब उनको किसी की जूरूरत नहीं पड़ेगी और जहां तक बात है आपकी राजे सरकारें जो है दो तियाई से ज़्यादा स्टेट्स में बीजेपी की सरकारें हैं तो उनको कहीं से भी और फिर उसके बाद जो हैं हमारे जो माननी राश्पतिम होदे हैं वो भी चाहता है जो अपोस करते हैं वो इसलिए करते हैं कि वो अपोजिशन में और उनको अपना धरम समझते हैं बैटके अपोस करना अधर्वाइस यूनिफॉर्म सीविल कोड़ हो गया 370 हो गया 35A हो गया और जनसंख्या कंट्रोल यह मुद्दे ऐसे हैं जो हरेक पार्टी का णीकर नृत चाहता है हरेक पार्टी का निकर यह चाहता और हरेक पार्टी यह चाहती थी कि मीम मोदीजी बहूमत से खकता है क्यूंकि क्यूंक्य इसको वह पता रहती हैं क्या शायद उनका अपना मुस्रिम पर्सनल लौ है तो उनके अपने अपने कानून के चलते वह बाकी मामलों को निप्टा आने के वज़े से देखिए दुनिया बदल चुकी है दुनिया बदल चुकी है लेकिन आप अगर पुराने धर्रे पे रहोगे तो एक देन म बात करते तो ऐसे में जूनिफॉर्म सिवर कोर्ट को लाना लागू करना यह तब ही मुम्किन हो सकता है जब आप सब को सबकी सहमती से कर पाईए का बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप सबका साथ सबका विकास उसके बाद सबका विकास विश्वास यह जो तीनों चीजें अग का विश्वास और वो इस चीज को प्रूव कर देंगे कि यूनिफॉर्म सिवल कोर्ट जो है आपके फायदे के लिए जिस तरीके से ट्रिपल तला के लिए कोई हिम्मत नहीं कर सकता था कि इसको इसका विध्यक पास करवाया जाए जाए इस मुद्दे को उठाया भी जाए उसका रिजन ये था कि जड़ में अगर आप जाएंगे तो कॉंग्रेस ने मुसलिम को सिरफ वोट बैंक समझा और वोट बैंक समझ कर मुसलिमों के जो आका हैं आका बोलें तो जो आपके मौलवी पादरी और मौलवी वेगरा जो हैं उनको अपनी मुठी में रखा उनको म सारे उसमें जो बैनेफिट्स हैं वो उन्ही मौलाओं के हैं मौलियों के हैं और मौलाओं ने ही चाती पीटी त्रिपल डला के लिए जबकि मुसलिम महलाओं ने आगे बढ़कर इस चीज़ को मांगा कि मोदी जी का डिसीजन बहुत बढ़िया यही कारण है कि जो है बीज जो और भी जो आपके जो युपीए के बार के जो दल आउन है युपीए से बार के वह भी बीज़ेपी को ही सब्सक्राइब तो प्रेब 201 हैं अबáisद मैं किन्ट बढ़या ंप्रों लगेगा सरकार को ने वालेन पांच सालों में कि वो देश ने एक बार फेर यूनिफर्म सेविल कोड को लागू कर सके। देखिए मैं इसके लिए एक सुझाव दे सकता हूं क्योंकि इसमें जो तबका ना करने वाला उसको एक्सप्लोइट अपोजिशन ना करें उसको एक्सप्लोइट विगठन कारी ताक्ते ना करें इसलिए पहले उन लोगों को इस सावा में बहुमत मिल जाएगा 2020 के जून तक मिल जाएगा तो तब तक इन लोगों की मीटिंग्स लेके इन मोल्मियों की जो आपके मदर्सों के थूँ जो भरांती फैलाते हैं इन लोगों को एचुकिट करना पड़ेगा इनको पता होना चाहिए कि उनस से उनकी कौम को उनको और देश को क्या फैदा है और अगर वो यूनिफॉर्म सिविल कोर्ट नहीं लागू होता तो उनको उनकी कौम को और दे को आप देश से अलग कर रहे हैं जबकि यूनिफॉर्म सिविल कोर्ट भारत में रहने वाले हर भारती के लिए एक कानून होना चाहिए जो वाजिब है हर तरीके से वाजिब होना चाहिए लेकिन वही आपका राजनीती के तहत कुछ लोगों को भढ़का कर सड़कों पर ल द्यान से बड़े ध्यान से सोच समझ के क्योंकि जो नेटवर्क बीजेपी और आरेसेस का है जो नेटवर्क एंडिये का है उस नेटवर्क को अगर फुली यूटिलाइज किया जाए तो ये तीनों यूनिफॉर्म सिविल कोर्ट आपका 370, 35A और चोथा जनसंख्या कानूं चनसंख्या को कंट्रोर करने के लिए जो कानून बनाया जाएंगी इस पर बड़े धंग से काम किया जा सकते हैं इस पर हमसे बाचित करने के लिए उनसे जुने के लाप बहुत बहुत शुक्रिया तो ये थे मासे संबेता जे जनों ने बताया कि यूनिफॉर्म के लिए कितना महत्वपूर्ण है इसको लागू करना तब देखले मुझे यानकी कावता को दीजे जास्त और धर्मग्यान के साथ यूँ जुड़े रहे हैं